मेरे साथ मौजूद हैं रतलाम झाबुआ अलीराजपुर लोकसभा के कांग्रेस उम्मीदवार कांतिलाल जी भूरिया साहब। चर्चा करेंगे सर, चुनाव कैसा चल रहा है? आप फील्ड में लगातार जा रहे हैं, क्या फीडबैक मिल रहा है आपको?
झाबुआ रतलाम लोकसभा क्षेत्र का भ्रमण पूरा मैंने कर लिया करीब करीब और सब दूर जा रहा हूँ तो जनता का आशीर्वाद मुझे मिल रहा है। निश्चित ही हम अच्छे शानदार वोटों से जीत के दिल्ली जाएँगे और मतदाता हमें भेजेंगे और ये मुझे उम्मीद है कि मैंने एक अच्छा माहौल के साथ ये सारा इलेक्शन हो रहा है। इस इलेक्शन में सभी आम नागरिक, किसान, मजदूर, नौजवान, महिलाएँ, सबका मुझे आशीर्वाद मिल रहा है तो मैं अच्छे ऐतिहासिक वोटों से जीत के जाऊँगा, ऐसा मुझे उम्मीद है।
तो सर, क्या मुद्दे हैं जिस पर आप चर्चा कर रहे हैं ग्रामीणों से, मतदाताओं से?
भाई, हम लोग जो है, मैं लंबे समय से राजनीति में हूँ, कई बार केंद्र मंत्री भी रहा, स्टेट में भी रहा, कई महत्वपूर्ण पदों भी रहा, सांसद भी रहा, विधायक भी रहा, वो सभी पर तब से लेकर हमने काफ़ी रतलाम झाबुआ अलीराजपुर क्षेत्र के लिए हमने काम किया है। आज जितने भी धरातल पर जो विकास दिख रहा है वो कांग्रेस सरकार के समय और कांतिलाल भूरिया ने ही किया। आप देख लीजिए जगह जगह हर गांव से हमने मैंने रोड जोड़ दिया, गांव गांव स्कूल, छात्रावास, आश्रम, कॉलेज, अलीराजपुर में कॉलेज, जोबट में कॉलेज, झाबुआ में post graduate college, engineering college, polytechnic college और, और थांदला में कॉलेज, पेटलावद में कॉलेज, रतलाम में कॉलेज, मेडिकल कॉलेज मैंने मेरे समय में हुआ। ये विकास के बना इतना लंबा हमने ये किया है तो और आज इसी विकास की वजह से आज हमारे नौजवान के एजुकेशन स्तर यहाँ पर ऊंचा है। पहले बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट माना जाता था, पर अब झाबुआ जिला विकासशील डिस्ट्रिक्ट माना जा रहा है। तो ये है कांग्रेस की देन और मेरे द्वारा सब काम किया गया, वो सब यहाँ है। और सामने वाले की आप हालत देखें, उन्होंने एक रत्ती भर के काम नहीं कराया, एक भी काम नहीं कराया और उनका कोई विकास की बात ही नहीं। नागर सिंह मंत्री है और जब से मंत्री बना उसने एक भी काम नहीं किया, एक भी कोई योजना ला के दिया है, कोई काम किया बता दे। अब वो सब बकवास करना उसका मुख्य उद्देश्य रहता है। ये नागर सिंह का मुख्य उद्देश्य है।
राहुल गांधी सर कल जोबट में आ रहे हैं, क्या उम्मीद है आपको उनकी सभा से, कितना फायदा देखते हैं?
बिल्कुल, राहुल गांधी जी कल हमारे राष्ट्रीय पूर्व अध्यक्ष कल आ रहे हैं और आएंगे और सारे लोकसभा क्षेत्र के हमारे मतदाता भाई और कार्यकर्ता सब कल यहाँ इकट्ठे होंगे और अच्छी शानदार सभा कराने का हमारा प्रयास है। और राहुल गांधी कल आ रहे हैं और राहुल गांधी को मिलने के लिए, देखने के लिए हमारे ग्रामीण क्षेत्र के लोग ज़्यादा से ज़्यादा आ रहे हैं। तो हमने निवेदन किया है कि शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र सभी आए और इस सभा में भाग लें और राहुल गांधी से रूबरू होने का मौका भी मिला, मिलेगा। ये हमने उन सबसे कहा। तो राहुल जी सबको हमने एक अच्छा बना तरीके से उनको समझाइश देंगे चुनाव कैसे लड़ा जाएगी और कैसे होना चाहिए। और ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है। इस चुनाव में काम करके जीतना, क्योंकि देश और संविधान का भविष्य का सवाल है। और नरेंद्र मोदी के साथ 400 पार, ये 400 पार करने की इसलिए कर रहा है कि 400 पार होने के बाद संविधान भी खत्म हो जाएगा, लोग हमारे लोकतंत्र भी खत्म कर देंगे और हमारे सभी लोगों को माना जो भविष्य अंधकार में डालने का काम नरेंद्र मोदी जी करने जा रहे हैं, पर होने नहीं देंगे। इस प्रदेश और देश की जनता नरेंद्र मोदी से अच्छी, अच्छी तरह से समझ गई है कि उनका बकवास और विकास का नाम नहीं, बकवास ही बकवास है। ये सब सारे लोग समझ रहे हैं। आज उन्होंने दस साल दिल्ली में मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री रहा और मध्य प्रदेश में 20 साल सरकार उनकी, उन्होंने एक नौजवान को नौकरी लगाई, न मोदी ने कोई नौकरी लगाई, न कोई उद्योग लाए, न कोई लोगों का कर्जा माफ किया, न कोई एक नए पेशे का भला देश को और प्रदेश को नहीं किया। कांग्रेस पार्टी ने बहत्तर हजार करोड़ का कर्जा माफ किया। कमलनाथ मुख्यमंत्री थे, दो दो लाख कर्जा माफ किया। ये हमारी उपलब्धि है। लोग सब कहते हैं कांग्रेस आती है तो लोगों को हल्का और उनको देने का काम, और बीजेपी आती है लोगों का जेब काटने का और लोगों को परेशान करने का तरीका निकालती। ये दोनों पार्टी में फर्क है।
वाकई में सर ये आपका अंतिम चुनाव है, आपने मंच से घोषणा की थी।
बस बिल्कुल कांग्रेस पार्टी ने मुझे उम्मीदवार बनाया है और मेरा मेरा चुनाव ये आ, सब पार्टी ने जैसे अपने आदेश का, हम पार्टी के कार्यकर्ता हैं और पार्टी के कार्यकर्ता हम काम भी करेंगे और बाद में समाज सेवा भी करेंगे, समाज की लड़ाई भी लड़ेंगे और हर समाज को न्याय दिलाने का काम कांतिलाल भूरिया आखिरी दम तक करता रहेगा।
तो आपने सुना कांतिलाल भूरिया जी को उनका दावा है कि 400 सीटों के जरिए संविधान को बदलना चाहती है बीजेपी, प्रधानमंत्री मोदी। इस इंटरव्यू पर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं।